गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम लोग आठवां क्लास का विज्ञान पढ़ेंगे। विज्ञान में चैप्टर जो है वह है सूक्ष्म जीव, मित्र एवं शत्रु। मतलब वो हमारे लिए लाभदायक भी है और हानिकारक भी है। हम लोग इसको यहाँ पे यही पढ़ेंगे। सबसे पहला प्रश्न ये उठता है कि ये सूक्ष्म जीव होता क्या है। उसका नाम ही है सूक्ष्म, नाम है यहाँ पे सूक्ष्म, ठीक है। सूक्ष्म का मतलब इसका अंग्रेजी होता है माइक्रो, ठीक है। ये होता है माइक्रो। ये ten to the power minus six को बोलते हैं, मतलब कि ये एक बटा एक माने एक का दस लाखवां भाग को हम लोग बोलते हैं माइक्रो। कहने का मतलब है कि ये इतना छोटा होगा जिसको कि हम लोग अपने साधारण आंख से नहीं देख सकते हैं। मतलब देखने के लिए भी हमको कोई एक यंत्र का इस्तेमाल करना होगा। उस यंत्र का नाम है माइक्रोस्कोप। ये माइक्रो वर्ड है, इसी में लग गया स्कोप, मतलब सूक्ष्म चीज़ों को देखने वाला। तो सूक्ष्म जीव को कैसे देखेंगे हम लोग? माइक्रोस्कोप से। इसका लंबाई या मोटाई या चौड़ाई कितना होगा? तो एक, एक का दस लाखवां भाग, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर देखते हैं अपने आसपास के चीज़ों को यदि हम लोग ध्यान दें तो हम लोग बहुत सारा जीव जंतु को देखते हैं, पेड़ पौधा को देखेंगे, जितना जानवर है, गाय बकरी भेड़, ये सारा चीज़ को हम लोग देखते हैं। तो ये आखिर ये जीव होता कहाँ है जो हम लोग को दिखता नहीं है? तो आइए हम लोग इसके बारे में चर्चा करते हैं। पाव रोटी देखे हैं, बरसात के दिन में या नमी वाला जगह पे जब हम लोग उसको रख देते हैं तो क्या होता है कि उसमें वो, वो हल्का हल्का उजला उजला काला काला धब्बा जैसा वो पाया जाता है, जिसको हम लोग मैग्नीफाइंग लेंस से यदि देखेंगे तो हम लोग को वो दिखेगा। और यदि हम लोग उसको माइक्रोस्कोप में देखेंगे तो हम लोग को स्पष्ट नज़र आएगा कि अच्छा ये कोई जीव है। तो उसी को हम लोग बोलते हैं सूक्ष्म जीव। तो हम लोग सूक्ष्म जीव को बांट लेते हैं चार भाग में, साधारणतः चार भागों में बांटा गया। ये पहला है जीवाणु, दूसरा है कवक, तीसरा है प्रोटोजोआ और चौथा है शैवाल। जीवाणु को अंग्रेजी में बोलते हैं बैक्टीरिया, कवक को बोलते हैं फंगाई या फंगी, प्रोटोजोआ बोलते हैं प्रोटोजोआ, शैवाल को बोलते हैं अलगी। ये हम लोग के लिए लाभदायक भी है और हानिकारक भी है। इसके अलावा एक और सूक्ष्म जीव है जिसका नाम है विषाणु, जिसको हम लोग अंग्रेजी में बोलते हैं वायरस।
ये लिखे हैं हम लोग। ये बिल्कुल अलग है, ये चारों से कैसे अलग है? ये परपोषी होता है, मतलब ये दूसरे जीवों के ऊपर डिपेंडेंट होता है, दूसरे जीवों के ऊपर डिपेंडेंट होता है, मतलब उसको रहने के लिए भी कोई दूसरा जीव चाहिए, खाने के लिए उसी में से खाएगा, वो दूसरे जीव पर ही निर्भर होकर खाएगा। अब हम लोग देखते हैं कि इससे फैलने वाला रोग कौन-कौन सा है। जुकाम, इन्फ्लुएंजा या फ्लू जिसको बोलते हैं हम लोग, खांसी, पोलियो, खसरा, और अभी वर्तमान में हम लोग जिस दौर से गुजर रहे हैं उसमें वो एक सबसे बड़ा वायरस है जो पूरे दुनिया को समेट दिया है अपने अपने घरों में। वो वायरस का नाम है कोरोना वायरस, कोविड नाइन्टीन के नाम से इसको हम लोग जानते हैं। तो ये वायरस से फैलने वाला ही ये बीमारी है, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पर देखते हैं, यहाँ जो हम लोग देखेंगे कि अभी यहाँ पर कुछ फिगर है, कौन कैसा दिखता है इसके बारे में हम लोग यहाँ पर देखेंगे। ये जीवाणु मतलब ये बैक्टीरिया है, जो यहाँ पर ये जो डायग्राम देख रहे हैं ये स्पाइरल जीवाणु है और ये छड़नुमा जीवाणु है, ठीक है। इसके बाद हम लोग देखते हैं यहाँ पर शैवाल है, ये क्लेमाइडोमोनस का ये फिगर है, ये स्पाइरोगाइरा का फिगर है। यहाँ पर अगला जो है वो प्रोटोजोआ, ये अमीबा है, इसके बारे में आप लोग सबको ही जानते हैं, हम लोग पढ़ चुके भी हैं। इसके बाद है पैरामीशियम, ये देखने में ऐसा होता है। ये जो संरचना हम लोग यहाँ पर देखें, जो स्ट्रक्चर देखें, ये सूक्ष्म जीवों का संरचना है। आइए ये हम लोग कवक, ये कवक का ही प्रकार है, राइजोपस, पेनिसिलियम और एस्परजिलस। तो ये राइजोपस का फिगर देखिए किस तरह का होता है। ये ये सब सारा का सारा जो फिगर जो है वो माइक्रोस्कोप के द्वारा देखा गया है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं कि ये जीव कहाँ रहते कहाँ हैं। जो सूक्ष्म जीव जो हैं वो ठंडे स्थल पे, मरुस्थल पे, गर्म में या दलदल में, मतलब हर जगह पे वो पाया जाता है। कुछ अकेले रहता है, माने स्वतंत्र रूप से रहने वाला कुछ जीव है, जैसे अमीबा, ये अकेले रहता है, स्वतंत्र रहता है। कुछ समूह में रहता है जैसे बैक्टीरिया और कवक, ये समूह में पाया जाने वाला, ये अकेले नहीं रहता है। सूक्ष्म जीवों का उपयोग हम लोग कहाँ कहाँ करते हैं, हम लोग को कहाँ कहाँ वो फ़ायदा पहुँचाते हैं, इसके बारे में हम लोग यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहला लिखे हैं पनीर, दही, ब्रेड, केक, पेस्ट्री, इडली बनाने में हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं सूक्ष्म जीव का।
दही हम लोग सबको ही खाते हैं। दही में लैक्टोबैसिलस नाम का बैक्टीरिया होता है। बैक्टीरिया मतलब जीवाणु होता है, ठीक है। पनीर जो है वो भी बैक्टीरिया के द्वारा ही बनाया जाता है। यदि बैक्टीरिया नहीं होगा तो पनीर का निर्माण नहीं होगा। ब्रेड, केक, पेस्ट्री, इडली, ये जितना लिखे हैं ना, इसमें हम लोग ईस्ट, ईस्ट का प्रयोग करते हैं। जैसे हम लोग आटा गूँथें या मैदा गूँथें और उसमें थोड़ा सा ईस्ट डाल दिए, तो ईस्ट डालने से क्या होता है, डाल करके कुछ देर छोड़ देते हैं तो वो फफस जाता है, मतलब वो उसमें से गैस जैसा निकलता है। जैसे हम लोग पाव रोटी देखे हैं ना, पाव रोटी को देखिएगा, छेद, उसमें छोटा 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 बहुत सारा छेद होता है। वो छेद हुआ कैसे? वो ईस्ट के कारण वो अपना वो वहाँ पे वो प्रजनन का क्रिया स्टार्ट किया और श्वसन का भी क्रिया करेगा। तो वहाँ पर वो फफसने का मतलब है कि उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है वो जहाँ तहाँ से निकलता है और वो स्पंजी हो जाता है। इसीलिए हम लोग ब्रेड, केक, पेस्ट्री और इडली बनाने में हम लोग ईस्ट का प्रयोग करते हैं। पर्यावरण को स्वच्छ रखने में भी सूक्ष्म जीव हमारे बहुत सहयोगी होते हैं। जैसे हम लोग यदि देखें, हम लोग के यहाँ सब्जी का कतरन या जो ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक पदार्थ जितना है, कार्बनिक चीज़, वो हम लोग उसको जैव कार्बनिक, उसको हम लोग किसी गड्ढा में करके रख देते हैं। सब्जी का कतरन हो गया या अनाज हो गया, जो भी सड़ा गला चीज़ है उसको हम लोग गड्ढा में डाल दें और उसके बाद उसको मट्टी से ढक दें। कुछ दिन के बाद हम लोग देखेंगे कि वो बन गया खाद। तो वो हो गया हम लोग को पर्यावरण को वो गंदा होने से भी बचाया, स्वच्छ रखने में कामयाब हो गया। इसके बाद है औषधि उत्पादन में जो दवा जो बनता है, जैसे हम लोग पेंसिलिन का नाम सबको ही जानते हैं, वो मलहम भी होता है, पेंसिलिन एंटीबायोटिक है, तो पेंसिलिन एंटीबायोटिक है, स्ट्रेप्टोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन, ये सारा का सारा ये एंटीबायोटिक है। एंटीबायोटिक का हिंदी होता है प्रतिजैविकी, मतलब वो हमारे रोग प्रतिरोधक क्षमता को ये बढ़ाता है। तो पेंसिलिन का लगभग खोज शायद उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में अलेक्जेंडर फ्लेमिंग साहब ने किया था। तो ये, ये जो है कवक और जीवाणु, मतलब बैक्टीरिया से और फंगाई से, इसी से ये एंटीबायोटिक का निर्माण होता है। तो हम लोग देखें क्या कि ये औषधि निर्माण में भी ये हम लोग के लिए ये सहायक है। मृदा की उर्वरता वृद्धि करने में, जैसे हम लोग दलहन का पौधा सबको ही देखे हम लोग, दलहन का पौधा में क्या होता है कि जब उसका हम लोग गांठ देखेंगे, जड़ को देखेंगे, तो जड़ में जहाँ तहाँ फूला फूला हुआ होगा, जो गांठ जो बना हुआ होगा जहाँ तहाँ फूला फूला, उसमें वो राइजोबियम नाम का बैक्टीरिया होता है। और ये बैक्टीरिया क्या करता है, वो वायुमंडल से नाइट्रोजन लेता है। हम लोग कोई भी डायरेक्ट नाइट्रोजन, हम लोग जितना भी सजीव हैं वो नाइट्रोजन का उपयोग डायरेक्ट नहीं कर सकते हैं। तो राइजोबियम नाम का जो बैक्टीरिया है वो क्या करता है, वायुमंडल का जो नाइट्रोजन है उसको वो ग्रहण करता है। कैसे ग्रहण करता है? तो वो बारिश होगा या बिजली चमकेगा, उसके थ्रू वो उसमें चला जाएगा मट्टी में, और मट्टी से वो उसको ग्रहण करेगा राइजोबियम, और उसके बाद उसको नाइट्रोजन को वो बदलेगा नाइट्रोजन के यौगिकों में, दूसरे यौगिकों में बदलेगा, और वो हम लोग उसको इस्तेमाल करते हैं प्रोटीन के रूप में। उसको हम लोग उस पूरे प्रक्रिया को बोलते हैं नाइट्रोजन स्थिरीकरण। ठीक है, इसके बाद है अल्कोहल, शराब, एसिटिक एसिड के उत्पादन में सूक्ष्म जीवाणु जो कि सूक्ष्म जीव जो कि हैं वो सहायक होते हैं। हम लोग ये देख रहे हैं, लिखे हैं अल्कोहल, शराब, एसिटिक एसिड, तो ये जो बनाया जाता है ना, इसके प्रोसेस को बोला जाता है किण्वन या फर्मेंटेशन। इसके द्वारा हम लोग इसको, इसका निर्माण करते हैं। पशु आहार, कुक्कुट आहार में एंटीबायोटिक मिलाया जाता है। एंटीबायोटिक मिला देने से उसके आहार में जो रोग, संचरण रोग जो है वो उसमें नहीं, रोग फैलेगा नहीं, उसमें रोग नहीं जाएगा, वो स्वस्थ रहेगा। इसके लिए हम लोग इसमें इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद है टीका, जिसको हम लोग वैक्सीन भी बोलते हैं। हैजा, क्षय, चेचक, हेपेटाइटिस, ये हम लिखे हैं। इसके लिए ये वैक्सीन का निर्माण हुआ है। सबसे पहले एडवर्ड जेनर साहब ने चेचक का टीका निकाला था। ये टीका होता क्या है या वैक्सीन होता क्या है? हम लोग आमतौर पर टीका का मतलब, वैक्सीन का मतलब समझ लेते हैं कि इंजेक्शन लगाना, नहीं, वो बिल्कुल अलग है। वैक्सीन का मतलब होता है, जैसे मान लीजिए चेचक, तो चेचक का जो जीव है, जो जीवाणु जो है वो मृत या सुसुप्ता अवस्था में रहता है, उसको हम लोग के बॉडी में वो इंजेक्शन के थ्रू डाल दिया जाता है। अब ये क्या करता है कि ये बाहर से आने वाले जो वैसे जो चेचक के जो जीवाणु होंगे उसको वो रोकता है, उसको शरीर में आने से रोकता है। यदि वो इन करेगा तो वो उसको मार देगा। ये वैक्सीन का काम है। तो यह हम लोग देखें कि ये हमारे लिए सूक्ष्म जीव जो है इस तरह से लाभदायक है। हानिकारक सूक्ष्म जीव, तो जैसे जीव जब लाभदायक हैं तो हानिकारक भी होंगे ही। तो रोग उत्पन्न करने वाले सूक्ष्म जीवों को रोगाणु अथवा रोगजनक कहते हैं। कुछ रोग जो हैं वो संचरणीय होते हैं, जैसे हम लोग देखेंगे हवा में, हवा के द्वारा, पानी के द्वारा, है ना। तो हवा और पानी या कोई जीव के द्वारा यदि हमारे शरीर में कोई रोग का कीटाणु या माने सूक्ष्म जीव यदि प्रवेश करता है तो हम लोग उसको बोलेंगे रोगाणु अथवा रोगजनक। तो संचरणीय रोग में हैजा है, सामान्य सर्दी जुकाम हो गया, चिकन पॉक्स हो गया, क्षय रोग हो गया, ये सारा का सारा रोग जो है वो संचरणीय है। मतलब संचरणीय का मतलब होता है छुआछूत से फैलने वाला रोग। जैसे अभी हम लोग देखेंगे कोरोना वायरस से फैलने वाला रोग कोविड नाइन्टीन, ये सारा का सारा जो है वो छुआछूत से फैलने वाला रोग है। अभी हम लोग संचरणीय का सबसे अभी आसान तरीका है समझने का कोविड नाइन्टीन को। हम लोग अभी मास्क लगा के चलते हैं, पूरा विश्व अपने घर में कैद हो गया है, है ना। ये संचरणीय है इसीलिए तो, यदि ये संचरणीय नहीं होता तो हम लोग आराम से खुले घूमते। हम लोग मास्क लगा के घूमते हैं, ग्लव्स लगाते हैं, वो देखिएगा डॉक्टर लोग जो इलाज करते हैं पूरे अपने बॉडी को ढक करके, है ना, पीपीई किट पहनते हैं। इसके बाद सूक्ष्म जीव रोगवाहक का कार्य करते हैं। जैसे हम लोग देखेंगे कुछ मक्खी है जो कूड़ा उड़ा पे बैठी, गंदा जगह पे बैठी और आकर के हमारे भोजन पे भी बैठ गई, तो हम लोग उसको जब खा लेंगे तो क्या होगा, वो कूड़ा उड़ा में जो बैठी थी उसको वो लेकर के आई और हम बीमार पड़ जाएंगे। एक होता है food poisoning. Food poisoning क्या होता है, जैसे हम लोग कोई दूषित खाना खा लिए, दूषित खाना खाने से भी food poisoning होता है और इसमें आदमी उल्टी करता है और यदि अच्छा से इलाज नहीं हो तो हो सकता है कि वो आदमी मर भी जाए। सूक्ष्मजीव रोगवाहक का कार्य करते हैं। जैसे हम लोग यहाँ पर देखेंगे मादा एनोफिलीज मच्छर है, ये मलेरिया परजीवी का वाहक है। कहने का मतलब है कि जब मादा एनोफिलीज मच्छर यदि किसी के बॉडी पे बैठ जाए, काट ले, तो क्या होता है, वो हम लोग को मलेरिया रोग हो जाता है। इसके बाद है मादा एडिस मच्छर, ये डेंगू के वायरस का वाहक होता है। डेंगू भी एक बीमारी है, तो डेंगू किसके चलते होता है, वायरस के चलते होता है। तो डेंगू के वायरस को कौन ढोता है, मादा एडिस मच्छर ढोती है। मनुष्यों में सूक्ष्म जीवों द्वारा होने वाले सामान्य रोग, इसका ये हम यहाँ पर एक चार्ट बना दिए, आप लोग इसको ज़रूर ध्यान से इसको कॉपी पे नोट कर लीजिएगा कि कौन-कौन सा रोग किसके काटने से होता है, किसके द्वारा फैलता है, कुछ कौन बैक्टीरिया से फैलने वाला है, कौन वायरस से फैलने वाला है, कौन कौन अलगी से फैलने वाला है, कौन फंगाई से फैलने वाला है, ये हम लोग यहाँ पर इस चार्ट में देख, देखते हैं। इसके बाद पौधों में, जैसे आदमी में जैसे सूक्ष्म जीवों के द्वारा रोग होता है, उसी तरह से पौधा में भी फैलता है। तो पौधा में सूक्ष्म जीवों द्वारा फैलने वाले रोग कौन-कौन हैं, उसको भी हम यहाँ पर एक चार्ट के माध्यम से समझा देते हैं। आप चार्ट को देख लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा। इसके बाद हम लोग देखते हैं, जब हम लोग खाद्य, जो खाना जो है उसका परिरक्षण कैसे करते हैं हम लोग। तो खाना के लिए क्या है कि हम लोग के यहाँ अभी वो गर्मी का दिन है, सबके यहाँ खूब आम का अचार बन रहा है, ठीक है। तो ये आम का अचार बनता कैसे है, ये हम लोग सबको ही जानते हैं। हम लोग वो बाज़ार से ख़रीद के लाते हैं रेडीमेड आम का अचार, या हम लोग बहुत सा कोई खाद्य सामग्री बहुत दिन से पैक किया हुआ है वो भी ख़राब नहीं होता है। तो आखिर वो ख़राब कैसे नहीं होता है? वो जो उसको हम लोग प्रिजर्व करते हैं, जो उसको रखते हैं सुरक्षित, उसको हम लोग बोलते हैं खाद्य परिरक्षण। तो हम लोग जो साधारणतः जो देखते हैं हम लोग कि जैसे अचार में क्या होता है, हल्दी डाल दिया गया, नमक डाल दिया गया, है ना। तो हल्दी और नमक डाल करके छोड़ देने के बाद वो ख़राब नहीं होता है। यदि हम लोग मांस में भी, मांस मछली में भी यदि हम लोग हल्दी और नमक लगा कर रख देते हैं तो कुछ देर तक वो सुरक्षित रहता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं तेल डालते हैं, सरसों तेल डाल करके अचार में डाल के रखा जाता है, वो क्या है, वो भी उसको प्रिजर्व करता है, परिरक्षण करता है। इसके बाद हम लोग सिरका डाल के भी उसको हम लोग प्रिजर्व करते हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग देखते हैं कुछ केमिकल डाल करके भी बनाया जाता है, जैसे सोडियम बेंजोएट और सोडियम मेटाबाइसल्फाइट। यदि ये हम लोग डाल दें, ये रासायनिक रासायनिक यौगिक है, यदि हम लोग इसको डाल देते हैं सोडियम बेंजोएट को या सोडियम मेटाबाइसल्फाइट को, तो ये खाना हम लोग का सुरक्षित रहता है। इसके बाद है एक पौष्टिक पॉश्चरीकरण। हम लोग देखे हैं दूध हम लोग को आता है पैक करके, ठीक है, वो ख़राब नहीं होता है। जैसे हम लोग सुधा का दूध लेते हैं, अमूल का दूध लेते हैं, वो रैपर में पैक करके रहता है। वो कैसे पैक किया जाता है? हम लोग के घर में दूध फट जाता है, वो दूध क्यों नहीं फटता है? तो जब दूध को 70 डिग्री सेल्सियस तक हम लोग गर्म कर लेते हैं और गर्म करने के बाद एकाएक उसको ठंडा किया जाता है और उसके बाद तब उसको पैक कर दिया जाता है। ये जो प्रक्रिया है 70 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करना, खौलाना और उसके बाद उसको एकाएक ठंडा करके, जो उस प्रक्रिया को हम लोग बोलते हैं पाश्चरीकरण, ठीक है। तो हम लोग ये याद रखेंगे पाश्चरीकरण क्या होता है। तो किसी चीज़ को, जैसे दूध को ही हम लोग मान लेते हैं, दूध को हम लोग 70 डिग्री सेल्सियस तक उबालते हैं और एकाएक उसको ठंडा कर देते हैं और उसके बाद तब हम लोग उसको पैक करते हैं, तो वो प्रोसेस हो गया पाश्चरीकरण और वो दूध खराब नहीं होता है। इसके बाद हम लोग नाइट्रोजन चक्र, तो हम लोग ये देखेंगे कि नाइट्रोजन चक्र में होता क्या है। यहाँ हम लोग ध्यान देंगे कि नाइट्रोजन वायुमंडल में होता है, वहाँ से वो चला, वहाँ से आया, कहाँ आया, तो ज़मीन में आएगा और वही नाइट्रोजन स्थिरीकरण जो हम लोग पढ़े हैं उसके द्वारा वो पौधा लेगा, पौधा के द्वारा हम लोग लेंगे, है ना, और फिर हम लोग के द्वारा फिर वो वायुमंडल में चला जाएगा वो। तो ये जो पूरा साइकिल है उसको हम लोग यहाँ पर ये डायग्राम के माध्यम से हम लोग इसको समझ लेते हैं। यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जिससे दूसरों को भी इसका लाभ मिल सके। और यदि आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लिंक को सब्सक्राइब कीजिए। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।